नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे से स्टडी प्लेटफॉर्म पर और मैं आपका अपना दोस्त अजय भार्गव फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। भाई जैसा कि आप सभी लोगों को ज्ञात है भाई, हमने एक ज्योग्राफी की मैराथन भी कर ली थी, हरियाणा ज्योग्राफी की, और उसमें कुछ बचे हुए पार्ट थे, तो मेरा प्रयास है कि मैं उसको अभी कंप्लीट ही करवा दूं ताकि आप कभी ज्योग्राफी का कोई क्वेश्चन गलत ना करो। तो चलो अभी सेशन की शुरुआत करते हैं भाई। तो देखिएगा, सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे हरियाणा के पर्यटक स्थलों के बारे में जो हरियाणा सरकार के द्वारा संचालित किए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त हरियाणा से संबंधित उद्योग धंधों के बारे में और हरियाणा से मिलने वाले खनिज भंडार के बारे में। आज तीन टॉपिक मैं कवर करवाने वाला हूं, ठीक है भाई। छोटे छोटे टॉपिक होंगे लेकिन एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिएगा हरियाणा के पर्यटक स्थल। तो मैं आपको बता देता हूं हरियाणा पर्यटक स्थल, ठीक है भाई। हरियाणा पर्यटन विभाग की जो स्थापना है वो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। तो ये आपसे पूछा जा सकता भाई, पेपर में आया भी था ये प्रश्न कि ये स्थापना कब हुई थी। तो ये स्थापना हुई भाई एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। समझ में आ गया भाई। हरियाणा पर्यटन निगम भाई, ठीक है, यहां पर हरियाणा पर्यटन विभाग की स्थापना पूछी गई थी तो उन्नीस सौ छियासठ आएगा, लेकिन हरियाणा पर्यटन निगम यानी कि हरियाणा टूरिज्म कॉरपोरेशन एचटीसी के बारे में अगर पूछा जाता है तो इसकी जो स्थापना है वो एक सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को हुई थी। कब हुई थी इसकी स्थापना? एक सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को। और इसीलिए एक सितंबर को क्या मनाया जाता है? हरियाणा के अंदर पर्यटन दिवस भी मनाया जाता है। लेकिन यहां पर देखो भाई, पर्यटन दिवस देख रहे हो आप एक सितंबर। एक सस्पेंस यहां पर देखने को मिलेगा कि एचटीसी यानी हरियाणा टूरिज्म कॉरपोरेशन की जो वेबसाइट है उस पर क्या दिया गया भाई, जो हरियाणा टूरिज्म कॉरपोरेशन है इसकी स्थापना एक मई उन्नीस सौ चौहत्तर दी गई है। तो ये एक सस्पेंस बना हुआ भाई। अब देखो ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको भी पता भाई इसकी, उस पर एक मई उन्नीस सौ चौहत्तर दिया है। तो ये दोनों मैं आप लोगों को करवा रहा हूं, लेकिन एचएसएससी के द्वारा ये राइट माना गया है, ये ध्यान रख लेना भाई। एचएसएससी इसको राइट मानती है, लेकिन वेबसाइट के ऊपर एक मई उन्नीस सौ चौहत्तर भी दिया हुआ है। हरियाणा के जो अधिकतर पर्यटन स्थल है इनके नाम जो है वो पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं, आप देख सकते हो। जैसे बहुत सारे पर्यटन स्थल आप लोगों के सामने आएंगे, पपीहा हो गया, सुखार्ब हो गया, तो बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे। सभी के लगभग मोस्टली किसके नाम पर हैं? पक्षियों के नाम पर है। राज्य में सबसे ज्यादा सरकारी रिसोर्ट अगर पूछ लिया जाए तो कहां पर है? फरीदाबाद के अंदर है। सबसे ज्यादा पर्यटक स्थल पूछ ले कुरुक्षेत्र में, और सबसे कम पर्यटन स्थल पूछ ले तो फतेहाबाद में। इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं और अपेक्षा करूंगा कि ऐसे प्रश्न आप कभी गलत नहीं करोगे। तो ये पॉइंट आपके लगभग लगभग क्लियर हो गए हैं भाई। हरियाणा पर्यटन विभाग की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, एचटीसी यानी कि हरियाणा पर्यटन निगम या हरियाणा टूरिज्म कॉरपोरेशन की स्थापना एक सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर जो एचएसएससी मानती है। और पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? एक सितंबर को। लेकिन एचटीसी यानी हरियाणा टूरिज्म कॉरपोरेशन की वेबसाइट के अनुसार इसकी जो स्थापना है वो एक मई उन्नीस सौ चौहत्तर को हुई है। ठीक है, हरियाणा में अधिकतर पर्यटन स्थलों का जो नाम है पक्षियों के नाम पर है। सबसे ज्यादा सरकारी रिसोर्ट फरीदाबाद में, सबसे ज्यादा पर्यटक स्थल कुरुक्षेत्र में और सबसे कम पर्यटन स्थल है वो फतेहाबाद में है। अब बहुत सारे पर्यटक स्थल हैं भाई, इनकी डेट पूछी जाती है कि कब से ये सरकार द्वारा संचालित किए जा रहे हैं। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर देखो जिला लिखा हुआ है, उसके अंदर पर्यटन का स्थल का नाम है, ठीक है भाई, स्थान है, स्थापना है, और उस जिले के अन्य भी जो पर्यटक स्थल है वो भी लिखे हुए हैं। लेकिन जो ये रहने वाले हैं, ये जो सीक्वेंस रहने वाला है, ये हरियाणा सरकार द्वारा जो संचालित है वही सीक्वेंस वाइज मैं आपको करवाऊंगा। तो अंबाला में जो हरियाणा सरकार द्वारा यानी हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा संचालित है वो किंगफिशर है। बहुत बार पेपर में आता है कि किंगफिशर कहाँ स्थित है, तो किंगफिशर रिसोर्ट है अंबाला में भाई। स्थान पूछ ले धुरकोट में, इसकी स्थापना 1986 में। अंबाला के इसके अतिरिक्त पर्यटक स्थल पूछ ले तो अमरपाली भी एक अंबाला के अंदर है पर्यटक स्थल है। पंचकुला में देखेंगे रेड बिशप भाई, ये पंचकुला में है, 1972 और 1993 दोनों डेट हमें देखने को मिलती हैं। अन्य पर्यटन स्थल पूछ ले तो देखो adventure resort, Morni hills, roller skating rig ring, cactus garden, कालका शिमला रेलवे, मनसा देवी मंदिर, भीमा देवी मंदिर जिसको उत्तर भारत का खजुराहो मंदिर भी कहा जाता है, बीर शिकारगढ़ अभ्यारण्य। तो ये इस प्रकार के सारे के सारे हमें कहाँ देखने को मिलते हैं, पंचकुला में। ठीक है भाई, तो ये वाला था पंचकुला में जो हरियाणा सरकार के द्वारा क्या था, संचालित है। कौन सा हो गया, रेड बिशप। एक जटायु यात्रिका है, एक यादवेंद्र उद्यान है भाई, ठीक है, ये पिंजौर में है, ये 1967 में स्थापना है भाई इसकी। जटायु यात्रिका मनसा देवी में उन्नीस सौ सतानवे में, और माउंटेन क्लेब पूछ लिया जाए तो मोरनी में उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ निन्यानवे, दोनों डेट हमें इसकी देखने को मिलती है इसकी स्थापना को लेकर। टिक्कर ताल जो है भाई मोरनी के अंदर है, मोरनी पंचकुला में पड़ता है, ये उन्नीस सौ बहत्तर उन्नीस सौ तिरानवे, यानी कि दो दो डेट दी हुई है, इनमें से एग्जामिनर कोई सी भी पूछ सकता है। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो देखो कितने हो गए भाई यहां पर, अंबाला में कितना हो गया, अंबाला में है भाई एक, और पंचकुला में कितने हो गए भाई, एक दो तीन चार पांच, यानी पंचकुला में कितने हो गए, पांच हो गए भाई। समझ में आ गया। और अन्य जो है, अन्य सिर्फ आपके एग्जाम की दृष्टि से मैं आपको बता रहा हूं, हरियाणा सरकार द्वारा जो संचालित है वो ये सीरियल वाले रहेंगे। समझ में आ गया भाई, छह हो गए हमारे। इससे आगे देखते हैं भाई सातवां। इसके बाद हम फतेहाबाद में देखेंगे। फतेहाबाद में पपीहा रिसोर्ट है, बहुत बार पेपर में आता है, पपीहा पार्क पूछ लेते हैं, कई बार पपीहा रिसोर्ट पूछ लेते हैं, तो ये फतेहाबाद में है। अगर स्थान पूछ ले तो फतेहाबाद, स्थापना पूछ ले तो उन्नीस सौ चौरानवे ओब्लिक उन्नीस सौ निन्यानवे, यानी दोनों में से कोई भी पूछ सकता है। अन्य पर्यटक स्थल हम देखेंगे तो बनावली, कुनाल सभ्यता स्थल, भिरडाना, ये सब हमें कहाँ देखने को मिलेंगे, ये फतेहाबाद में हमें देखने को मिलेंगे भाई। समझ में आ गया। उसके बाद गुरुग्राम में देखेंगे भाई, तो यहां पर फतेहाबाद में टोटल कितने हो गए, एक। अब गुरुग्राम की बारी है, गुरुग्राम में देख लेते हैं भाई, गुरुग्राम में एक सरस हो गया, ये गुरुग्राम में उन्नीस सौ नवासी में बना। शमा रिसोर्ट हो गया, बहुत बार पेपर में आता है, शमा पर्यटक स्थल कहाँ स्थित है, तो ये गुरुग्राम में है भाई। और स्थान प्रॉपर पूछ ले तो दमदमा में, स्थापना पूछ ले उन्नीस सौ चौहत्तर में।
सरस पूछ ले तो गुरुग्राम में, ये उन्नीस सौ नवासी में। रोजी पेलिकल पूछ ले तो सुल्तानपुर में, ठीक है भाई, ये कब बना? उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। बारबेट पूछ ले सोहना में, कब बना? उन्नीस सौ तिहत्तर में। इसके अतिरिक्त गुरुग्राम के अन्य पर्यटक स्थल पूछ ले, सोहना कुंड, खलीलपुर झील, दमदमा झील, ये सारे हो जाएंगे। तो यहां पर देखेंगे कितने हो गए भाई गुरुग्राम में, गुरुग्राम में यहां पर हो गए चार, देख लो भाई एक दो तीन चार, यानी कि यहां तक हमारे होंगे क्लियर। हमने स्थापना दिवस देख लिया, हमने जिले के हिसाब से पढ़ लिया, अन्य पर्यटक स्थल भी हमने पढ़ लिया। और ये एग्जाम में बहुत बार डायरेक्ट सिंपल प्रश्न पूछे जाते हैं और ये सिंपल सिंपल प्रश्न ऐसे गलत होते हैं भाई, समझ ही नहीं आता। अब इसके बाद हम देखेंगे फरीदाबाद में, तो फरीदाबाद में देखेंगे यहां पर कितने रहने वाले हैं, यहां तक हो जाएंगे भाई टोटल देखो बारह से लेकर बीस तक, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यानी फरीदाबाद में टोटल कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे। देखते हैं कौन कौन से हैं। अरावली गोल्फ कोर्स, ये एनआईटी फरीदाबाद में स्थित है, उन्नीस सौ नब्बे छियानवे क्या होगा भाई इसका स्थापना, ठीक है भाई। बड़खल पूछ रहे तो बड़खल भी फरीदाबाद में है, यहाँ पर उन्नीस सौ उनहत्तर से हरियाणा सरकार क्या कर रही है, इसको संचालित कर रही है, ठीक है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। सनबर्ड पूछ ले सूरजकुंड में उन्नीस सौ सत्तर, राजा नाहर सिंह पैलेस पूछ ले बल्लभगढ़ दो हज़ार तीन से, ठीक है। हर्मिटेज हट्स रिसोर्ट पूछ ले सूरजकुंड उन्नीस सौ अट्ठासी से, लेकव्यू रिसोर्ट पूछ ले सूरजकुंड उन्नीस सौ अट्ठासी, मेघपाई पर्यटक स्थल पूछ ले फरीदाबाद उन्नीस सौ पचहत्तर से, होटल राजहंस पूछ ले सूरजकुंड उन्नीस सौ बयासी से, और डिजाइन गैलरी भी कहाँ है, सूरजकुंड में। जो ये जितने भी मैं यहाँ पर फरीदाबाद वाले करवाए हैं भाई, ये लगभग किसी न किसी पेपर में, लगभग पेपर में पूछे जा चुके हैं सारे के सारे। और सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है मेघपाई पूछा जाता है, सनबर्ड पूछा जाता है, लेक व्यू और होटल राजहंस, ये चार पूछे जाते हैं भाई। और राजा नाहर सिंह पैलेस तो आपको पता है, तो बार बार पेपरों में आता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त पूछ ले तो सूरजकुंड व मयूर होटल, ये दोनों भी कहाँ है, फरीदाबाद के अंदर है। तो ये हो गए फरीदाबाद में। टोटल देखो कितने हो गए भाई, हरियाणा सरकार द्वारा संचालित यहां तक बीस हो चुके हैं भाई, ठीक है। तो सबसे ज्यादा किस जिले में थे, मैंने आपको बताया था सबसे ज्यादा। अब हम देखेंगे किस जिले में है। यहां पर सबसे ज्यादा रिसोर्ट की बात थी, तो रिसोर्ट के हिसाब से देखो फरीदाबाद में क्या हो गए, सबसे ज्यादा रिसोर्ट हो गए नौ। समझ में आ गया, सरकारी रिसोर्ट। अब उसके बाद देखते हैं भाई आगे क्या रहने वाला है। आगे देखें भिवानी के अंदर, भिवानी के अंदर क्या है भाई, बया रेस्ट हाउस भाई, ये उन्नीस सौ नवासी दो हज़ार ये भी इसमें देखने को मिलता है। इसके अतिरिक्त भिवानी में रेड रोबिन है, तोसाम है, जलतरंग लोहारू है, ये सब भिवानी के अंदर है भाई, ठीक है। कैथल में कोयल रिसोर्ट है, ठीक है भाई, उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना। करनाल में ओसिस रेस्टोरेंट हो गया, कर्ण रिसोर्ट हो गया, उचाना के अंदर है भाई ओसिस रेस्टोरेंट उन्नीस में बना और ये कर्ण रिसोर्ट उन्नीस सौ बहत्तर में। कुरुक्षेत्र में देखो नीलकंठी कृष्णा धाम है, यात्री निवास हो गया थानेसर में उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है। अंजन रिसोर्ट पूछ ले पेहवा में, ये बहुत बार पेपर में आया है अंजन रिसोर्ट भाई, तो ये देख लेना भाई उन्नीस सौ निन्यानवे में। पैराकिट रिसोर्ट पूछ ले पीपली में उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके अतिरिक्त आपको पता ही है भाई, ठीक है, ज्योतिसर हो गया, ब्रह्म सरोवर हो गया, बिरला मंदिर, शेख चिल्ली का मकबरा, नाभा हाउस, लक्ष्मी नारायण मंदिर, भीषम कुंड, ये सब कहाँ है? कुरुक्षेत्र में ही ये सारे पर्यटक स्थल है। अगर सबसे ज्यादा पर्यटक स्थल पूछे जाते हैं तो कुरुक्षेत्र में है, सबसे ज्यादा सरकारी रिसोर्ट पूछे जाते हैं तो फरीदाबाद में है, और सबसे कम पर्यटक स्थल पूछे जाते हैं तो फतेहाबाद में है। ये हम मैं पहले ही क्लियर कर चुका था भाई। हो गया भाई यहां तक टोटल देखो कितने हो गए सत्ताईस। अब इससे आगे बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट देखिएगा जींद में, जींद में क्या है? बुलबुल रिसोर्ट है भाई, उन्नीस सौ बहत्तर से सरकार के द्वारा संचालित है। इसके अतिरिक्त जींद में रानी महल हो गया, भूतेश्वर मंदिर, पांडु पिंडारा। अब पानीपत में देखेंगे भाई ब्लूजे हो गया, स्काईलार्क हो गया। ब्लूजे जो है पर्यटक स्थल वो समालखा में उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके अतिरिक्त पानीपत में क्या है भाई, कालाम्ब भी है, ठीक है। स्काईलार्क हो गया, जीटी रोड पर है, उन्नीस सौ छिहत्तर से संचालित है। फिर सोनीपत में देखेंगे एथनिक इंडिया हो गया, राई के अंदर दो हज़ार से संचालित है। और अगर अन्य देख लें तो चौखी ढाणी भी है। सिरसा के अंदर क्या हो गया, सुखार्ब हो गया और सिकरा हो गया, ठीक है भाई। ये सुखार्ब बहुत बार पूछा जाता है, सुखार्ब पर्यटक स्थल कहाँ स्थित है, तो ये सिरसा के अंदर है भाई। सुखार्ब की अगर डेट पूछ ली जाए कब कब से, तो उन्नीस सौ अस्सी से, और सिकरा की उन्नीस सौ उनासी से उन्नीस सौ चौरासी, इनमें से दोनों में से कोई। इसके अतिरिक्त सिरसा में देखेंगे अबू बसर वन्यजीव अभ्यारण्य है, काला तीतर पर्यटक स्थल है, कोटल टेल, ठीक है, ओटू झील हो गया एक प्रकार से, ये सारी चीजें इसके अंदर हो जाएगी भाई। रोहतक में देखेंगे मैना रिसोर्ट अब बहुत बार पेपर में आता है, उन्नीस सौ पचहत्तर में सरकार द्वारा संचालित है। एक तिलियार हो गया उन्नीस सौ छिहत्तर या फिर उन्नीस सौ निन्यानवे भाई, ठीक है। तिलियार लेक के बारे में बहुत बार आता है, तिलियार लेक कहाँ है, तो ये रोहतक के अंदर है तिलियार झील भाई, ये जरूर कर लेना भाई, तिलियार झील बहुत बार पेपर में पूछते हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त नवरंग रिसोर्ट हो गया महम में, महम बावड़ी, शीशे वाली मस्जिद, लाल मस्जिद, दिन्नी मस्जिद, चौधरी छोटूराम कॉम्प्लेक्स, ये सारे कहाँ है, रोहतक के अंदर है ये सारे पर्यटक स्थल भाई। हो गया सभी का। चलो इसके बाद देखते हैं भाई, इसके बाद क्या रहने वाला है। झज्जर में देखेंगे गोरिया रिसोर्ट है बहादुरगढ़ में, उन्नीस सौ नब्बे में बना भाई, ये सरकार द्वारा संचालित है उन्नीस सौ नब्बे से। भिंडावास व खप्पड़वास भी झज्जर में पड़ता है। हिसार में फ्लेमिंगो रेस्टोरेंट है, ब्लूबर्ड रिसोर्ट है, ठीक है भाई, ये दोनों पेपरों में आ चुके हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं। फ्लेमिंगो उन्नीस सौ तिहत्तर से और ब्लूबर्ड रिसोर्ट उन्नीस सौ छियानवे से। रेवाड़ी में जंगल बबलेर है, सैंड पाइपर है, ये दोनों धारूहेड़ा में है भाई, एक उन्नीस सौ चौहत्तर में और एक उन्नीस सौ बयासी में। डेट आप साथ के साथ करते रहना भाई, ठीक है। बहुत सारे ऐसे टॉपिक होते हैं, आपको ये लगता होगा कि सर पीपीटी ऐसे ही लगा के पढ़ा रहे हैं, भाई इन चीज़ों को जब आप हाथ से लिख कर देखोगे तभी आपको याद होंगे, अदरवाइज ना ये मेरे को याद हो सकते ना ये आपको। कभी सोचो कि तुम इनका कोई तुक्का लगेगा, ऐसे तुक्का नहीं लगेगा, इनको आप हाथ से लिख कर देखो सभी को भाई।
उसके बाद यमुनानगर में देखेंगे ग्रे पेलिकन है उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, गरूर है 1917 में, ठीक है भाई, ये अतिरिक्त भी दे रखे हैं देखो सारे के सारे पर्यटक स्थल। फिर पलवल में है डबची खोडल के अंदर भाई उन्नीस सौ चौहत्तर में, हथनीकुंड कॉम्प्लेक्स व पांडव वन हो गया, ये अलग से हो गए भाई पलवल के अंदर, ठीक है भाई। तो यहाँ तक आप चीजें समझ गए। अब यहाँ पर एक ट्विस्ट क्या है, हरियाणा सरकार कहती है कि भाई हम चौरानवे पर्यटक स्थल या रिसोर्ट को संचालित कर रहे हैं, लेकिन एचटीसी की जो वेबसाइट है उसके ऊपर तिरतालीस की डिटेल ही अवेलेबल है, तो मैंने इसलिए तिरतालीस ही करवाए हैं कि हरियाणा कॉरपोरेशन टूरिज्म है उसकी वेबसाइट के ऊपर ओनली 43 की डिटेल अवेलेबल है, वो मैंने आप लोगों को करवा दी भाई। लेकिन हरियाणा सरकार क्या कहती है, हम चौवालीस पर्यटक स्थल जो है वो क्या करते हैं या रिसोर्ट है वो संचालित करते हैं। समझ में आ गया भाई यहाँ तक? तो सारी चीजें यहाँ तक I think clear हो गई होगी भाई। अब इसके फटाफट से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो सभी के भाई, शुरू से लेकर आखिरी तक, ठीक है। ये फर्स्ट पीपीटी थी, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये सेकंड पीपीटी थी, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये थर्ड पीपीटी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये फोर्थ है भाई पेज, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये फिफ्थ है, इसका हो गया। ये वाली सिक्स्थ है भाई, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। ये वाली सिक्स्थ थी, सॉरी, ठीक है भाई। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, और ये लास्ट थी हमारी इसका। तो ये टोटल हमारे पर्यटक स्थल हो गए। अब पर्यटन पॉलिसी के बारे में थोड़ा देख लेते हैं भाई। जो पर्यटन पॉलिसी हरियाणा में जो प्रभाव में आई वो 2008 में आई थी। कब आई थी? 2008 में भाई। वीकेंड टूरिज्म देखो, गुरुग्राम, पंचकुला, रोहतक, हिसार, फरीदाबाद। विरासत हेरिटेज टूरिज्म पिंजौर, बल्लभगढ़। तीर्थ pilgrim tourism Kurukshetra, Kaithal, Panchkula. Highway tourism Panipat, Kurukshetra, Sonipat, Palwal, Karnal. Light and sound show Tiliyar झील रोहतक और कर्ण झील करनाल। भारत सरकार के स्वदेश दर्शन योजना के तहत बनाए गए पर्यटन जो सर्किट है वो कौन-कौन से हैं? एक कृष्णा सर्किट है। कृष्णा सर्किट के तहत कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर, ज्योतिसर, नरकतारी, सनिहत सरोवर सहित 48 कोस परिक्रमा। और विरासत सर्किट के तहत रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ व माधोगढ़ को क्या किया जा रहा है? विकसित किया जा रहा है भाई, ठीक है। तो कृष्णा सर्किट योजना के तहत किन पर्यटक स्थलों को विकसित किया जा रहा है? स्वदेश दर्शन योजना के तहत ये दो सर्किट बनाए गए हैं, कृष्णा सर्किट और विरासत सर्किट। कृष्णा सर्किट में कौन कौन से पर्यटक स्थल है? कुरुक्षेत्र ब्रह्म सरोवर, ठीक है भाई, ज्योतिसर, नरकतारी, सनिहत सरोवर, इसके साथ 48 कोस परिक्रमा। और विरासत सर्किट में रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ व माधोगढ़। ये पेपर में प्रश्न आ चुके हैं दोनों के दोनों, इन सर्किट से रिलेटेड पूछा गया था, तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, समझ में आ गया। तो ये थे हरियाणा सरकार द्वारा संचालित किए जाने वाले रिसोर्ट या पर्यटक स्थल के बारे में, ठीक है भाई। हो गया यहाँ तक चीजें क्लियर, हर एक पॉइंट हर एक चीज हमारी डिस्कस हो गई। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और अगला हमारा रहेगा हरियाणा के उद्योग धंधों के बारे में कि कौन-कौन से उद्योग धंधे हरियाणा में किस जिले में फेमस है। तो सबसे पहले हरियाणा उद्यम प्रोत्साहन बोर्ड के बारे में बता देता हूं। जो मुख्यमंत्री होता है वो इसका अध्यक्ष होता है, ये पेपर में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है भाई। मुख्यमंत्री क्या होता है? इसका पदेन अध्यक्ष होता है। ये सारी चीजें आप लोगों के सामने भाई।
इसके तहत 10 करोड़ से कम पूंजी के निवेश व एक एकड़ से कम भूमि की सीएलयू की अनुमति के लिए जिला उपयुक्त की ओर 10 करोड़ से अधिक तथा एक एकड़ से अधिक भूमि के सीएलयू की अनुमति के लिए मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव की अध्यक्षता वाली समिति की मंजूरी ली जाती है। तो ये क्या था भाई हरियाणा प्रोत्साहन बोर्ड के बारे में। अब इसके बाद देखेंगे भाई हरियाणा में उद्योग नगरी किसको कहते हैं, किस प्रकार से सारी डिटेल रहने वाली, ध्यान से देखिएगा। तो उद्योग नगरी है वो हरियाणा में फरीदाबाद को कहा जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा उद्योग धंधे फरीदाबाद के अंदर है। ठीक है, सात रियल एस्टेट भी हैं जो बहुत बार पेपर में अंदर, पेपर के अंदर पूछा भी गया। औद्योगिक रूप से पिछड़ा जिला अगर पूछ लिया जाए तो महेंद्रगढ़ को औद्योगिक रूप से पिछड़ा जिला कहा जाता है। ठीक है भाई, सबसे ज्यादा उद्योग फरीदाबाद में, इसलिए फरीदाबाद को उद्योग नगरी, और सबसे पिछड़ा जिला किसको, महेंद्रगढ़ को भाई। अब देखते हैं भाई शक्कर चीनी उद्योग है वो कहाँ फेमस है, रोहतक में, शाहबाद में, जगाधरी में और पलवल में। ठीक है भाई, शुगर सिटी के रूप में रोहतक पलवल दोनों को एक प्रकार से हम कह सकते हैं भाई, क्योंकि देखो रोहतक भी है, शाहबाद भी, जगाधरी, पलवल, इन सब जगह। गोला बारूद में यमुनानगर पहले नंबर पर भाई, तो यमुनानगर ही पूछा जाता बार बार पेपरों में कि गोला बारूद के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है, तो यमुनानगर। कागज में भी यमुनानगर पहले नंबर पर, तो यमुनानगर हो जाएगा। औषधि में गुरुग्राम और पंचकुला। साइकिल में आपको पता है एटलस साइकिल का उत्पादन कहाँ होता है, सो, सोनीपत में, तो साइकिल में सोनीपत और जींद हो गया। पेट्रोल में पेट्रोकेमिकल हब पानीपत को कहते हैं, तो पानीपत, बावल, हिसार। कृषि यंत्र में फरीदाबाद, हिसार व करनाल। इंजीनियरिंग में पूछा जाता है तो इंजीनियरिंग में फरीदाबाद है भाई, ये बहुत बार पेपर में आता है। ऊन में हिसार व पानीपत। कपड़ा में भाई रोहतक, हिसार, भिवानी, पानीपत, आप सभी को पता है यहीं से कपड़ा लेकर जाते हैं मोस्टली, जो थोक में कपड़ा लेके आते हैं। इस्पात या लोहा में भाई आपको पता है इस्पात के निर्माण में, ठीक है, सबसे ज्यादा अग्रणी जिला कौन सा है, हिसार हो गया, लोहे के पाइप के निर्माण में, जो पेपर के अंदर पूछा भी गया था। सीमेंट में पंचकुला, दादरी, जाडली। एल्कोहल में हिसार, यमुनानगर, सोनीपत। खांडसारी में पानीपत, जुलाना, जींद, रोहतक व यमुनानगर। तो ये किस में हो जाएंगे भाई, ये सबके फेमस उद्योग धंधे हैं इन स्थानों के। उसके बाद देखेंगे भाई सूती कपड़ा में रोहतक व भिवानी है, चमड़ा में फरीदाबाद व जींद है, चीनी मिट्टी में गुरुग्राम है, बहुत बार पेपर के अंदर पूछा गया चीनी मिट्टी में फेमस तो गुरुग्राम है, बहादुरगढ़। बर्तन उद्योग में जगाधरी हो गया। तांबा पीतल बर्तन उद्योग में रेवाड़ी व जगाधरी, दोनों को पीतल नगरी भी कहते हैं भाई, रेवाड़ी को भी पीतल नगरी कहते हैं और जगाधरी को भी। प्लास्टिक ट्रैक्टर दोनों में फरीदाबाद है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत बार पेपर में आ चुका है, प्लास्टिक में और ट्रैक्टर में फरीदाबाद। सिलाई मशीन में अंबाला एक तरफा है, बहुत बार पेपर में आता है, अंबाला व कैथल। मिक्सी व शीशा में भी अंबाला भाई। वैज्ञानिक उपकरणों में भी अंबाला बहुत बार पेपर में के अंदर पूछा गया, तुमको पता ही, इस कुछ बताने की जरूरत नहीं, ठीक है। बिजली के सामान में भाई रोहतक हो गया।
भवन निर्माण सामग्री में गुरुग्राम है, ये पेपर में आता काफी बार, ठीक है। टेलीफोन केबल्स में करनाल है, वनस्पति में करनाल सिरसा है, सैनिटरी में बहादुर है, और ये अब की बार आया हुआ था भाई सिटी के अंदर। तो ये सारे के सारे आप लोगों के सामने हैं, फटाक से इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, ठीक है। हो गया सभी का। ये जितने भी उद्योग धंधे हैं भाई, जिस जिस जिले से रिलेटेड हैं, जहां जहां ये फेमस है, वो मैंने करवा दिए भाई। तो ये थे उद्योग धंधे सारे के सारे। अब उसके बाद देखते हैं भाई, इसके अतिरिक्त तो कुछ और अलग से भी पूछे जाते हैं, वो हम देख लेते हैं भाई। तो कैथल जो है वो ट्यूबल के तार, प्लास्टिक थैली व बिस्कुट, ब्रेड आदि के लिए प्रसिद्ध है। Bahadurgarh Relaxo footwear, Surya Roshni limited, Panasonic India, Parle-G biscuit, Somany tiles, tyre, air compressor व वैक्यूम पंप, इन सब के लिए बहादुरगढ़ फेमस है। Gurugram Maruti Suzuki, Hero motor corp, Honda bike व scooter, DLF, Perfetti Van, Orient Craft, Benten group. तो ये सब डायरेक्ट पेपर में पूछे जाते, कई बार पूछ लेते बेंटेन ग्रुप किससे रिलेटेड है, किस जिले से, तो फिर हमें बताना पड़ेगा कि ये गुरुग्राम से है भाई। भिवानी में TIT textile, BTM textile, Chinar fabric. Hisar में जिंदल स्टील, बहुत बार पूछते हैं कि जिंदल स्टील कहाँ से संबंधित है, हिसार से। HP cotton textile, Bharat gas petroleum, marble चाय, 555 बिस्कुट, पीवीसी सीवीसी पाइप, सुई धागा व कृषि यंत्र। जींद में विटा दूध प्लांट है, आपको पता ही है। लक्ष्य दूध प्लांट, चमड़ा, साइकिल, कलपुर्जे, सर्जिकल कॉटन, थर्मामीटर, इसके लिए प्रसिद्ध। रोहतक आईएमटी एशियन पेंट्स के लिए प्रसिद्ध है। फरीदाबाद कृषि यंत्र, राजदूत बाइक का निर्माण फरीदाबाद में होता है। एस्को ट्रैक्टर का, आइसर ट्रैक्टर का, हरियाणा सीरिंज व मेडिकल डिवाइस, यामा मोटर्स का, फ्रिज का, टायर का, जूते का, तो यहाँ हो जाएगा। पंचकुला में पिंजौर में भूपेंद्र सीमेंट फैक्ट्री है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स है, एचएमटी वॉच फैक्ट्री है, तो ये पंचकुला पिंजौर में हो जाएगा। करनाल में जूता यानी लिबर्टी जूते जो हैं वो यहाँ पर बनते हैं भाई, वनस्पति में, ठीक है। फतेहाबाद में बैग, तिरपाल, ग्लू, मार्बल, पत्थर कटर, जिंक सल्फेट, मसाले पीसने की मशीन, ये फतेहाबाद के फेमस है। अंबाला में, अंबाला कैंट में माइक्रोस्कोप, दूरबीन के लिए, ऑसिलोस्कोप, चिकित्सा उपकरण, विद्युत उत्पाद। शाहा में Frooti, Coca Cola, beer distillery, बीज अंकुरण, वैज्ञानिक उपकरण। तो वैज्ञानिक नगरी आपको पता अंबाला को ही कहते हैं, वैज्ञानिक उपकरणों की नगरी अंबाला। सिरसा में कपास के उत्पाद के लिए ब्रेड, साबुन व डिटर्जेंट के लिए फर्नीचर, ग्रेट गिल। पानीपत में फर्टिलाइजर, घर का सामान, प्रिंटिंग प्रेस, पीवीसी। यमुनानगर में मेटल, धातु, पेपर, सीमेंट। तो जहां से जो जो एक एक सिंगल पॉइंट भी कहीं से हमें मिला, हमने वो सब यहां पर आपके सामने लिख दिया भाई। तो ये सारा का सारा जो कंटेंट आप देख पा रहे हो, इसके अंदर आपको यहाँ 360 डिग्री लिखा दिखा मिला है। ये हरियाणा शास्त्र 360 डिग्री पुस्तक का ही सारा कंटेंट है भाई। आपको अगर ये पुस्तक मंगवानी है तो नीचे जो पट्टी पर नंबर चल रहा है इस पर आप व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिएगा, कंप्लीट डिटेल वहां पर अपनी भेजिएगा और तीन सौ रुपये पेमेंट कीजिएगा। ये पुस्तक चार से पांच दिन में आपके घर पहुंच जाएगी। हरियाणा जीके की अब तक की कंटेंट वाइज भाई, थ्योरी वाइज सबसे अच्छी पुस्तक है, ठीक है। तो आप इसको घर बैठे मंगवा सकते हो। तो ये हो गए भाई उद्योग धंधों के बारे में।
चलो अब इसके बाद देखते हैं हरियाणा में खनिज भंडार के बारे में देखते हैं, ठीक है। और ये ऐसे पॉइंट है भाई, चाहे इनमें कोई ट्विस्ट मसाला नहीं आना कुछ भी, ठीक है, क्योंकि थ्योरी कुछ बन नहीं रही। हमें डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा उद्योग धंधा किस जिले से संबंधित है, कौन सा खनिज किस जिले में पाया जाता है, तो वो ही करवाने पड़ेंगे भाई। और अगर मैं आपको देखो मुझे टाइम पास करना होता तो मैं क्या करवाता, दो तीन करवाता, हंसी मजाक करवाता, एक आधा घंटा निकाल देता, निकल जाता। लेकिन कंटेंट काम आना भाई, पेपर में वही चीज आएगी। अब मेरी बातों से अगर तुम्हारा पेपर क्लियर होता तो मैं क्या पता सबसे ज्यादा बातें करता, तो काम नहीं चलेगा भाई, पढ़ने से चलेगा, तो ध्यान देना। महेंद्रगढ़ में देखो क्या पाया जाता है, चूने का पत्थर, लोह अयस्क, कच्चा लोहा, अबरक, मैग्नीज, संगमरमर, ताम्रशक, कैल्साइट, मार्बल, बेराइट, तांबा, फलसाइट, डोलेमाइट, वर्मिकुलाइट, ये सब कहाँ पाया जाता है, ये महेंद्रगढ़ में पाया जाता है। आर्सेनिक पायरेट पाया जाता है फिरोजपुर झिरका, नूह, सोहना, गुरुग्राम, जो दवाइयों में प्रयोग होता है। चांदी कहाँ पाया जाता है, शिवालिक पहाड़ी पंचकुला में और तोशाम पहाड़ी में ये हमें देखने को मिलता है भाई। सोना कहाँ पाया जाता है, नारायणगढ़, अंबाला, शिवालिक की पहाड़ियां भाई यहाँ पर। हिलना पत्थर कल्याणा दादरी में एक गांव है, वहां पर हिलना पत्थर, डांसिंग स्टोन भी कह देते हैं उसको, तो ये पाया जाता है। भारत में एकमात्र स्थान है, डांसिंग स्टोन और नृत्य पत्थर भी कहा जाता है, कल, कलियाणा दादरी के अंदर ये पाया जाता है। स्लेट पत्थर भाई कुंड रेवाड़ी में पाया जाता है, अटेली महेंद्रगढ़ में। भारत में सबसे अच्छी क्वालिटी का स्लेट पत्थर कुंड रेवाड़ी में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है, कुंड रेवाड़ी में। वैसे ही महेंद्रगढ़ के अटेली में भी मिलता है। सीसा, जिंक, टंगस्टन, तोशाम, भिवानी, ठीक है। तोशाम व खनक में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड खनिज खोजती है, पेपर में आया था भाई, ठीक है। जो तोशाम के अंदर मुंगीपा पहाड़ या फिर जो यहाँ खानक है उसमें कौन सी कंपनी कार्य कर रही, खनिज खोज रही है, तो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड भाई, ठीक है। बेराइट मोरनी में, नारनौल में, मुसनोता में। एब्स्टेस क्या होता है, आग में न जलने वाला पदार्थ, और ये कहाँ पाया जाता है, ये महेंद्रगढ़ में पाया जाता है भाई, ठीक है। ये इसको आग नहीं लगती, आग में न जलने वाला पदार्थ है। तो ये सारे हो गए भाई हरियाणा के खनिज भंडार भाई। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, कॉपी पेन में लिखना ही पड़ेगा वरना काम नहीं चलेगा। उसके बाद ग्रेफाइट देखो, नारनौल में भी मिलता है, महेंद्रगढ़ में भी मिलता है। ग्रेनाइट देख लो तोशाम भिवानी में। चीनी मिट्टी सिकंदरपुर गुरुग्राम में मिलती है। अबरक महेंद्रगढ़ गुरुग्राम में मिलता है। रेवेदार चूना अंबाला व रोहतक में, ठीक है। साधारण नमक फर्रुखनगर में। एपेटाइट दोचाना महेंद्रगढ़ मोरनी में। बालू कांच मिट्टी गुरुग्राम में। चूना पत्थर महेंद्रगढ़ व रोहतक में। उसके बाद भवन निर्माण सामग्री गुरुग्राम में। बजरी फरीदाबाद भिवानी खानक में। कायनाइट गोलवा महेंद्रगढ़ व कोटला नूह में। बेरायल ढाणी मुसनोता में। मिनरल वाटर सोहना में। शोरा या साल्ट पीटर हिसार करनाल गुरुग्राम भिवानी। क्वार्टर्स अटेला व टहला महेंद्रगढ़ में। बदरपुर फरीदाबाद में, ठीक है भाई। बालू मिट्टी महेंद्रगढ़ भिवानी रेवाड़ी हिसार।
ईंट, मिट्टी, झज्जर, भिवानी, हिसार, महेंद्रगढ़, सिरसा, फतेहाबाद, ठीक है भाई। और जो कांच है वो 1977 में सिल्का से कांच की खिड़की व बोतल बनाने हेतु शीशा कांच उपयोग में लाया जाता था, ठीक है भाई। तो ये हो गए उसके बारे में, ठीक है भाई, अटेला में मिलता है। उसके बाद देखिएगा भाई, खनिजों के मामले में समृद्ध व खनिजों का शहर कहा जाता है महेंद्रगढ़ को भाई। खनिजों की से समृद्ध पहाड़ियां कहा जाता है अरावली को भाई, ठीक है। खनिजों से समृद्ध जिला व शहर कौन सा हो गया? महेंद्रगढ़ भाई, ठीक है। खनिजों से समृद्ध पहाड़ियां अरावली, तो अरावली की पहाड़ियों का सबसे ऊंचा शिखर जो है वो महेंद्रगढ़ के अंदर ही कुलतजापुर गांव के अंदर है भाई, ठीक है। इसके बाद हरियाणा के 10 जिलों में खनिज उपलब्ध हैं, पानीपत, फरीदाबाद, महेंद्रगढ़, अंबाला, गुरुग्राम, रेवाड़ी, भिवानी, दादरी, पंचकुला, हिसार। राज्य में कुल खोली गई खदानों की संख्या 119। तो ये चीजें आपको भाई करने की जरूरत नहीं है, ये इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से दी गई है। फिर भी अगर करना चाहो तो कर लो भाई, नहीं बाद में चेंज हो जाएगी, ये तो चेंज होती रहेगी भाई, ठीक है। हरियाणा खनिज अधिनियम अगर पूछ लिया जाए तो ये 1973, ये आप पढ़ सकते हो। हरियाणा जिला खनिज प्रतिष्ठान नियम 2017, आप ये पढ़ सकते हो। हरियाणा विनियम एवं क्रेशर नियंत्रण अधिनियम 1991, आप ये पढ़ सकते हो। हरियाणा लघु खनिज रियासत स्टॉकिंग खनिजों का परिवहन व अवैध खनन निवारण नियम 1912, आप ये भी पढ़ सकते हो, ये आपके पेपर में आ सकता है, ठीक है भाई। खान एवं खनिज अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन की धारा 21 के प्रावधानों के अनुसार अवैध खनन पर जुर्माना लगाया जाता है। पूरे हरियाणा में सबसे ज्यादा व सबसे ज्यादा जगह मिलने वाला खनिज कंकड़ है भाई। कौन सा पाया जाता है सबसे ज्यादा? कंकड़ पाया जाता है। तो ये था भाई पूरा का पूरा जो टॉपिक, खनिज हो गए, उद्योग धंधे हो गए, पर्यटक स्थल हो गए। तो हमारी ज्योग्राफी में सिर्फ हमारे कौन से पार्ट बच गए? नदी बच गई, ठीक है, नदियों के अतिरिक्त नहर बच गई, और हमारे पॉइंट कौन से बच गए भाई? वन और कृषि। सिर्फ 4 पॉइंट हमारे बच गए, वन और कृषि, और साथ में पशु जनगणना मैं आपको एक क्लास में करवाऊंगा, और नदी और नहर ये दोनों अलग-अलग करवाऊंगा। ज्योग्राफी हमारी कंप्लीट, और इससे बाहर भाई शायद ही आपको कोई पढ़ाए, अगर पढ़ा भी दे तो अच्छे से पढ़िएगा, मेहनत कीजिएगा। मैंने मेरी तरफ से जो बेट-, बेटर हो उसका मैंने वो करवा दिया। आज के लिए इतना ही, बने रहिएगा मेरे साथ और क्लास को लगातार पढ़ते रहिएगा।